है दोस्तों, स्वागत है आप सभी को S D M S help YouTube channel में। दोस्तों आज की video में जानेंगे कैसे जो है आप इंडियन ऑयल किसी भी consumer Indian oil one application को यूज़ करके वो अपने रिफिल बुक कर सकते हैं, डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं और इस ऐप में रजिस्टर कैसे करना है और डीएससी भी जो डीएससी कोड होता है डिलीवरी के वक्त लगते हैं वो डीएससी कोड भी यहाँ पर कैसे देख सकते हैं। कंज्यूमर के पास अगर रजिस्टर फ़ोन नहीं है और कंज्यूमर ने जिस फ़ोन से बुक किया है वो कहीं बाहर लेके चले गए है, तो आप किसी भी कंज्यूमर का आईडी पासवर्ड देके कंज्यूमर किसी दूसरे फ़ोन पर लॉगिन करके उसका डीएससी देख सकते हैं। वो कैसे देखेंगे इसी के बारे में आज की पूरा video है। मैं ए टू जेड बताऊंगा आपको रजिस्टर कैसे करना है, बुकिंग कैसे करना है, डिजिटल पेमेंट कैसे यहाँ से ही करते हैं, तो ये सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो इस video को
दोस्तों इस केस में आपको जो है अपने फ़ोन की प्ले स्टोर में आ जाना है और प्ले स्टोर में जाके इंडियन ऑयल जो वन एप्लीकेशन है उसे आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो मैं फटाफट से सर्च कर लेता हूँ दोस्तों। तो उसके बाद जो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना होगा आपके फ़ोन में। तो मैंने पहले से ही इसको इंस्टॉल करके रखा हो, तो मैं इसे सिंपली ओपन करूँगा। देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है मेरा पहले से ही। उसके बाद मैं ओपन पर क्लिक करूँगा। ओपन पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो ऐप पर देख सकते हैं जी इंडियन ऑयल का लोगो दिखाई देगा। कुछ इस तरह का इंटरफेस है। ऊपर की तरफ आपको थ्री डॉट दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन बाय साइन अप पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ रजिस्टर बोल के एक ऑप्शन दिखाई देगा, don't have account. यहाँ पर जो है सिंपली आपको मोबाइल नंबर डाल देना है कंज्यूमर का। यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दीजिए। उसके बाद जो है आपको डालना है कंज्यूमर का ईमेल आईडी। ठीक है दोस्तों, तो ये सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करना होगा।
तो दोस्तों मैं फटाफट से सारे डिटेल्स को फिल कर लेता हूँ। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम में कंज्यूमर का फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम पर लास्ट नेम डालना है। ये सारे डिटेल्स आपको फिल कर देना है। ठीक है, तो सारे डिटेल्स जब मैं फिल कर दूंगा उसके बाद I agree यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली कंज्यूमर का फ़ोन पर ओटीपी जाएगा। इस ऐप पर आपको ओटीपी डालना होगा। तो दोस्तों मैंने ओटीपी डाल दिया। ओटीपी जैसे ही डालेंगे तो आपको जो है पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा, तो पासवर्ड आपको सेट कर लेना है। ओके दोस्तों, पासवर्ड मैंने सेट कर लिया। उसके बाद उसी मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड डाला था उसमें आपको लॉगिन हो जाना है इस एप्लीकेशन में। तो मैंने लॉगिन हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर दिखाई देगा link with my LPG ID, है ऑप्शन आपको देख सकते हैं। तो ये ऐप पर आपको जो है अपना एलपीजी आईडी के साथ आपको जो है रजिस्टर कर लेना है। तो यहाँ पर आपको बस कुछ नहीं है, आपका जो कंज्यूमर नंबर होता है, पहले तो मेरा कंज्यूमर नंबर सेवन से स्टार्ट होता है, सेवन लिख के आपको सेवन टाइम जीरो डालना है। उसके साथ साथ जो लास्ट का एट डिजिट कंज्यूमर नंबर होता है वही एलपीजी आईडी होता है। तो यहाँ पर आपको सिंपली डाल देना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सारे डिटेल्स को यहाँ पर फिल कर देता हूँ।
उसके बाद यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो है आपको मैं नेक्स्ट स्टेप आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जब ये सारे डिटेल्स सबमिट करेंगे तो कंज्यूमर का पूरा डिटेल्स यहाँ पर दिख देख सकते हैं। उसके बाद सबमिट येस इट्स करेक्ट पर आपको क्लिक करना है नीचे। तो जैसे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये लॉग आउट कर देगा आपको और जो है आपका लिंक कर देगा इस मोबाइल नंबर के साथ आपका एलपीजी आईडी को। तो आपको फिर से लॉगिन पर चले आना है थ्री डॉट पर क्लिक करके। तो लॉगिन लॉगिन पर आके आपको जो है सेम आईडी पासवर्ड डाल के आपको यहाँ पर लॉगिन हो जाना है। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद उस, उसके बाद आपको पूरा डिटेल्स दिखाता हूँ दोस्तों। तो उसके बाद आप जा, जब जाएंगे ऑर्डर सिलेंडर पर आप यहाँ पर रिफिल बुक कर सकते हैं, या किसी भी प्रॉब्लम है तो आप कस्टमर सपोर्ट से बात भी कर सकते हैं यहाँ से। किसी भी लोकेट करना है लोकेशन को आपको पेट्रोल पंप हो या एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर उनके लोकेट कर सकते हैं और डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं आपको रिफिल बुक करके दिखाता हूँ आपको। उससे पहले कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर थ्री डॉट पर जैसे क्लिक करेंगे तो इसमें कुछ और भी फीचर्स है उसको मैं दिखाता हूँ। आप यहाँ पर कंप्लेंट हिस्ट्री देख सकते हैं। आपने अगर कंप्लेंट किए कई बार, उसके बाद एलपीजी पर जैसे क्लिक करेंगे तो सर्विस रिक्वेस्ट के अंदर आप मैकेनिक रिक्वेस्ट दे सकते हैं, लॉस्ट एंड रिक्विपमेंट इक्विपमेंट रिप्लेस्ड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और मैनेज कनेक्शन में डीबीसी रिक्वेस्ट और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं। एड्रेस चेंज वगैरह सारे डिटेल्स आप जो है यहाँ पर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कर लेंगे यहाँ पर मैं सारे डिटेल्स आपको दिखा दिया, तो आपको बैक आ जाना है और सिलेंडर बुक करके दिखाता हूँ। तो ऑर्डर नाउ पर आपको क्लिक करना होगा। ओके दोस्तों, ऑर्डर नाउ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका सिलेंडर बुक हो जाएगा यहाँ से, और आप डिजिटल पेमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। सॉरी इसलिए क्योंकि ये पंद्रह दिन नहीं हुआ है, इस कंज्यूमर ने जो रजिस्टर किया तो उसका पंद्रह दिन नहीं हुआ है, इसलिए वो नहीं कर पा रहा है, बुक बुक नहीं ले रहा है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मैं दूसरे कंज्यूमर का दिखाता हूँ जिसने दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं उनका जब कैश में इशू होगा बुक करके तो यहाँ पर डीएससी भी आप देख सकते हो, ऑटोमेटिकली शो कर देगा जब कैश में वो इशू हो जाएगा। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप डीएससी भी देख सकते हैं यहाँ से, ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों ये सारे डिटेल्स आज जो है देखा है मैंने, ये बेसिकली कंज्यूमर के लिए है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मुलाकात होगी अगली वीडियो पर। Bye bye, take care.